Hello student, welcome to our channel TopperMe. This is an online learning platform. यहाँ हम देखने वाले हैं Maharashtra State Board की class 10th उसकी mathematics part 1। अब तक के हमारे 5 लेक्चर्स कंप्लीट हो चुके हैं। अब हम देखने वाले हैं 6 लेक्चर, वो है Ch 01 का। तो आइए शुरुआत करते हैं उसकी। तो इसमें देखने वाले हैं हम graphical method. Graphical method के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जो आप नोट डाउन कर सकते हैं। मैं आपको वन बाय वन करके दिखा देता हूँ। जो है कुछ ग्राफिकल पॉइंट्स, उसमें लिखा है the graph of a linear equation in two variables is a line. The graph of linear equation in a two variable is a line. वो क्या है, कैसा होता है, कैसे graphical method से हम ड्रॉ करके x एंड y की वैल्यू निकालते हो, हम आगे देखने वाले हैं। फिलहाल आप ये पॉइंट सिर्फ देख लीजिए। उसके बाद सेकंड पॉइंट है the ordered pair which satisfies the equation is a solution of that equation. Okay, and the last point is the ordered pair represents a point on that line. वो क्या है जो ये तीन पॉइंट्स, उसको कैसे ड्रॉ करना है, किस तरह से उसको रिप्रेजेंट करना है, मैं अभी आपको बता देता हूँ। ये है आपका फर्स्ट प्रॉब्लम। उसमें आपको क्या करना है, उन्होंने दिया हुआ है कि ड्रॉ करना है आपको दिस इक्वेशन को graph पे, ड्रॉ दिस इक्वेशन। अब क्या करना है आपको, तो ये सॉल्ड एग्जांपल है इसलिए सबकी वैल्यूज दी हुई है, लेकिन ये वैल्यूज आई कैसे ये आपको मैं बता देता हूँ। ये इस, इस इक्वेशन को आपको इस तरह से लिखना है एक बुक पे, ओके, और अज्यूम करना है। अज्यूम मतलब यहाँ पे तो अभी वैल्यूज दी हुई है उस तरह से, नहीं तो फिर आपको क्या करना पड़ता है, अज्यूम करना पड़ता है। तो यहाँ पे अगर मैंने मान लिया कि x की वैल्यू मेरी जीरो है, तो इस इक्वेशन में x की वैल्यू जीरो पुट करके मुझे y की वैल्यू मिल जाएगी। आइए हम इसको प्रूव करते हैं। अगर x की वैल्यू जीरो डाली तो मुझे y की वैल्यू माइनस फोर मिलती है या नहीं, तो देख लेते हैं। तो x की value into zero minus y equals to four, तो ये वैल्यू तो हो जाएगी मेरी जीरो। तो minus five equals to four, it means y equals to minus four. Okay, तो ये तो भाई प्रूव हो गया कि x की वैल्यू अगर मैंने जीरो डाली तो y की वैल्यू मुझे माइनस फोर मिलेगी। उसी तरह से अगर मैंने x की वैल्यू टू डाली तो मुझे y की वैल्यू जीरो मिलती है या नहीं, उसे भी देख लेते हैं। तो x की वैल्यू अगर मैंने टू डाली equals to y equals four, then this is four minus y equals to four. यहाँ पे ये जो माइनस है, ये सॉरी ये प्लस है, उस साइड में जाएगा तो क्या होगा, ये माइनस हो जाएगा। ओके, तो इस तरह से ये तो जीरो हो जाएगा और ये माइनस वाई, और वो जीरो को तो कोई साइन लगता नहीं, therefore y equals to zero. तो ये भी हमारी प्रूफ हो गई। उसके बाद third one, x equals to अगर थ्री की वैल्यू मैंने डाला तो क्या आ जाएगा, देख लीजिए x इंटू एक्स की जगह पे मैंने डाल दिया है three minus y equals to four, तो ये हो गया मेरा six minus y equals to four, तो minus y equals to four minus six that is minus two minus y, minus minus cancel, y equals to two, तो ये भी मेरी प्रूफ हो गई है। उसके बाद है minus one, x equals to x equals to minus one, then x into minus one minus y equals to four, okay, then minus two minus y equals to four, और ये जो y है दूसरी साइड में जाएगा तो हो जाएगा प्लस, उसके बाद ये हो गया सिक्स और ये माइनस वाई, माइनस साइज जो है ये दूसरी साइड में जाएगा तो हो जाएगा माइनस सिक्स, तो ये भी मेरी प्रूफ हो गई। चाहे तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ये आपके काम में आ जाएगा। उसके बाद इसको कॉपी में नोट डाउन कर दीजिए। ओके, तो इसके रिस्पेक्टिव हमें अब कोऑर्डिनेट्स मिल गए हैं एक्स एंड वाई के। ये जो पॉइंट्स है एक्स एंड वाई, हमको अभी ये ड्रॉ करना है graph पे। तो आइए कैसे करते हैं। तो ये आ गया भैया आपका graph, थोड़ा सा घूमते घूमते आ गया, ठीक है। अब इसको ड्रॉ करना है। फर्स्ट क्या है, पहला है, सबसे पहले तो जान लीजिए ये जो हॉरिजॉन्टल लाइन होती है जो जिसको मैंने डार्क किया है वो है X axis, this is X axis, और ये जो वर्टिकल लाइन है ये है वाई एक्सिस, ओके, और बीच में आता है जीरो। तो ये एक्स एक्सिस वाई एक्सिस हो गया। उसके बाद यहाँ पे स्केल भी लिखते हैं, लेकिन अगर मैंने स्केल लिख दी तो फिर ये जो पॉइंट्स है वो ड्रॉ नहीं हो पाएंगे, तो स्केल में आपको फाइनल जो इमेज रहेगी उसमें आपको प्रेजेंट कर दूंगा। तो सबसे पहले x की वैल्यू है जीरो एंड y की वैल्यू है माइनस फोर, तो x की वैल्यू है जीरो, y की वैल्यू है माइनस फोर, मतलब मेरा पॉइंट का आ जाएगा। मैं एक काम करता हूँ आपके लिए पेन चेंज कर देता हूँ ताकि आप इसको अच्छी तरह से देख लीजिए। ये देखिए ये हो गया मेरा ब्लू पेन, और ये एक यहाँ पे चेक भी कर देता हूँ, हाँ ये हो गया ब्लू पेन। अब देखिए ये होगी मेरी first point. Then second point है x पे टू और y पे जीरो, x पे टू और y पे जीरो, इसका मतलब ये कहाँ पे आएगी, ये यहाँ पे। Okay, and the third point is, third point is, wait, sorry I could not see the third point because of that recording जो है उसका लोगो है वो वहां पे आ गया। तो थर्ड पॉइंट जो है वो है three and two, okay, three and two, उसको मैं देख लेता हूँ, आपको ये रिप्रेजेंट कर देता हूँ यहाँ पे।
पेन ले ली मैंने। उसके बाद थ्री एंड टू, मतलब एक्स एक्सिस पे आएगा मेरा थ्री, एक्स एक्सिस पे आ गया थ्री और वाई एक्सिस पे टू, तो यहाँ पे मिल जाएगी। ओके, किस तरह से, इस तरह से इसको देख लीजिए, इस तरह से आएगी। हाँ, थोड़ी सी जिगजैग करके आ गई। Okay, and the last one is, last जो है वो है minus six and minus minus one and minus six. X axis पे आएगी minus one and Y axis पे माइनस सिक्स, माइनस वन ये है मेरा इधर और माइनस सिक्स इधर, तो यहाँ पे आएगी वो। ओके, तो इसको आप इस तरह से ड्रॉ कर सकते हैं लाइक दिस। इसी तरह से आपको आपके graph पेपर पे ड्रॉ करना है, इक्वेशन को सॉल्व करना है। उसके बाद जो आपकी ये चार पॉइंट्स मिले हैं इसको आपको क्या करना है, इसको अटैच करना है। तो अब मेरे पास तो स्केल है नहीं भाई, मैं इसको ऐसे इस तरह से अटैच कर देता हूँ, मतलब इसको इंटरसेक्ट कर देता हूँ एक लाइन से, तो इस तरह से आ जाएगी। ओके, तो ये जो मिल गई आपकी, ये मिल गई है लाइन। ओके, ये है लीनियर इक्वेशन की लाइन। लेकिन ये तो सिर्फ समझने के लिए है कि graph कैसे निकालते हैं लीनियर इक्वेशन के। इसके आगे जो आने वाले हैं उसके साथ आपको दो इक्वेशन आएंगे, तो दो लाइन निकलेगी, दो लाइन जहां पे इंटरसेक्ट होगी वो आपका हो जाएगा सॉल्यूशन। तो इसकी अच्छी वाली कॉपी मैं दिखा देता हूँ। ये आगे आपकी अच्छी वाली कॉपी, ये हो गई स्ट्रेट लाइन, इसको आप देख लीजिए, इसकी स्क्रीनशॉट निकाल लीजिए। इसी तरह से इसको देख के नोट डाउन कीजिए, कॉपी कीजिए इसको, और जो फाइनल इमेज है बुक की वो भी आप देख लीजिए। यह है आपकी फाइनल इमेज। तो ये है स्केल। स्केल में क्या लिखा है, on both axis means x and y one centimetre. ये जो डिस्टेंस है यहाँ से लेके तो यहाँ तक हॉरिजॉन्टली एंड यहाँ से लेके यहाँ तक इधर, वो है वन सेंटीमीटर। तो one centimetre equals to one unit. तो मतलब ये जो जीरो है, फिर वन है, टू है, ये one unit, two unit, three unit हो गया। ठीक है, तो इस तरह से हमको ये सॉल्व करना था। तो ये नेक्स्ट वाला है, नेक्स्ट वाले के ये पॉइंट्स है। पॉइंट्स में आपको अगर मैं इसको ए फर्स्ट वाला सॉल्व करके दिखाता हूँ, अगर x की वैल्यू मैंने माइनस वन डाल दी तो मुझे माइनस फाइव मिलता है क्या नहीं, इसको चेक कर लीजिए। X की वैल्यू सबसे पहले इक्वेशन लिख लेता हूँ अच्छी तरह से, उसके बाद x की वैल्यू आएगी मेरी minus one plus y equals to four, y इधर रह जाएगा माइनस वन दूसरी साइड में जाएगा तो वन प्लस, और ये हो गई मेरी फाइनल वैल्यू। तो यस करेक्ट, ओके, तो मेरी फाइनल वैल्यू मुझे मिल गई। ओके, माइनस वन माइनस फाइव। इसी तरह से ये इसको आप पुट करते जाइए और आपको वैल्यू मिल जाएगी। ये तो प्रॉब्लम गिवन था क्योंकि इसमें सब वैल्यूज दिए हुए हैं। नेक्स्ट प्रॉब्लम कुछ ऐसे आएंगे उसमें कुछ वैल्यूज मिसिंग है, वो भी हम सॉल्व करेंगे, उसकी भी लेक्चर्स रेडी है, जल्दी ही अपलोड हो जाएगी। बस आप इस चैनल को, इसकी चैनल के साथ रहिए। इसके साथ ये वाला देख लीजिए, अभी ये जो फर्स्ट था मैंने जो अभी बोला, जो ये वाला था ये सिर्फ प्रैक्टिस के लिए था कि उसके इसमें एक ही लाइन दिया हुआ है। ओके, इसमें अभी इक्वेशन, इस इक्वेशन की एक लाइन आएगी और इस इक्वेशन की एक लाइन आएगी। ये जो पॉइंट्स है, ये वाले जो पॉइंट्स है, ये वाले जो पॉइंट्स है आपको ये ड्रॉ करने हैं graph पे। किस तरह से, इस तरह से। ये होगी आपकी एक्स वाई एक्सिस, ये होगी आपकी एक्स एक्सिस। इस पे मैंने वो पॉइंट्स पुट किए, उसके बाद ये लाइन ड्रॉ करने के बाद मुझे एक फाइनल सा एक पॉइंट इंटरसेक्शन मिल गया और मेरी वैल्यूज क्या रही है यहाँ पे, x equals to two and y equals to two. ये है मेरी फाइनल आंसर। और यहाँ पे आप थोड़ा ऑब्जर्व कीजिए, मैं फिर से पेन चेंज करके आपको दिखा देता हूँ, हाईलाइट कर देता हूँ आपको। ये हाईलाइटर से मैं इसको थोड़ा हाईलाइट कर देता हूँ। ये देखिए, ये है मेरी इक्वेशन की लाइन और सेकंड ये है मेरी सेकंड इक्वेशन की लाइन, यहाँ पे ही उन्होंने अच्छी तरह से लिख लिया है। ओके, तो आपको भी इसी तरह से लिखना है, जो लाइन आपकी है उसी रिस्पेक्टिव आपको इक्वेशन लिखना है। Okay, I hope you have understand it, sorry you have understood it properly. So आपको जो नेक्स्ट है, जो जिसमें वैल्यूज मिसिंग है, वो आएगा आपके जो एक्चुअली वो एक्टिविटी है वो आने वाली है नेक्स्ट वीडियो में। तो इस चैनल के साथ बने रहिए। उसके बाद इसको लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए और जो भी है आपके फ्रेंड्स है और जो भी क्लासमेट्स है उनके साथ ये शेयर कीजिए, उनको भी ये वीडियो मिले, उनको भी कॉन्सेप्ट समझ में आए। इसमें छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट है, छोटी-छोटी वीडियोस है, इसमें मैंने अच्छी तरह से आपको कॉन्सेप्ट इसको समझ के दिया है। हाँ, कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट भी मैंने डाले हैं। आई होप आपको वो समझ में आ गए होंगे। So thank you so much for your listening, thank you so much for your love and support. God bless you.